खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क।
यूपी में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले जनसंख्या नियंत्रण कानून लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। इस मसले पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अहम बयान दिया है। एक कार्यक्रम में योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि राज्य सरकार सही वक्त पर जनसंख्या नियंत्रण को लेकर कानून लाएगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हर चीज का एक समय होता है। पहले BJP को लेकर सवाल पूछा जाता था कि आप राम मंदिर की तारीख नहीं बताते हैं, लेकिन कोरोना काल के बावजूद अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण शुरू हो गया। ऐसा ही अनुच्छेद 370 के साथ हुआ था। यूपी सीएम ने कहा कि जनसंख्या कानून जब भी आएगा उसके बारे में पहले से ही मीडिया और लोगों को जानकारी दे दी जाएगी। क्या चुनाव से पहले चुपचाप ये कानून लाया जाएगा? इस सवाल पर सीएम योगी ने कहा कि हमारे यहां धीरे से नहीं होता है, जब होगा नगाड़ा बजाकर आएंगे हम लोग। आपको बता दें कि इसी साल जुलाई में राज्य सरकार द्वारा जनसंख्या नियंत्रण को लेकर एक नीति पेश की गई थी, जिसके बाद कानून लाने को लेकर चर्चा शुरू हुई थी। इसी नीति में उन लोगों के स्थानीय चुनाव लड़ने पर रोक लगाने की बात कही गई थी जिनके दो से अधिक बच्चे हैं। साथ ही सरकारी नौकरियों से लेकर सीएम कई तरह के प्रतिबंध लगाने की भी बात हुई थी। अब्बा जान को लेकर मचे बवाल पर यूपी सीएम ने विपक्षी पार्टियों को निशाने पर भी लिया है। योगी आदित्यनाथ ने कहा कि इन दलों को मुस्लिम समुदाय से वोट चाहिए, लेकिन अब्बा जान पर नाराज हो जाते हैं। योगी आदित्यनाथ ने एक बार फिर दावा किया कि अगले साल विधानसभा चुनाव में BJP 350 से अधिक सीटें जीतकर फिर से सरकार बनाएगी। सब्सक्राइब करें AB NEWS INDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।